खाबर एक खुरई से जहां कोवना जैसी संकर्मन महामाई से पूरी दुनिया को लोग लान कर दिया भारत में भी इसका असर बड़े पैमाने पर देखा जा रहा है सभी चोटे बड़े उद्रूप धंदे सब कुछ बंदे पड़े हुए हैं करीम देहारी मजदूर के मदद क में हैतराबाद में पदस्य हैं उनके पिता स्री चंद्र सेखा चौबी बैंक में सेवा देकर सेव निव्रित हो चुके हैं प्रदान मंत्री कारवेट फंड में एक लाख रुपे दान किये और देश के प्रति उनके इस तमर्पड को देख पूरे सहर के गर्णमाने लोगो प्रदान मंत्री राहत पोस्ट में दान करें नमस्कार आज पूरा विश्व और अपना देश भारत करोना वैरस जैसी अत्यंत गंबी रापदा से जूज रहा है इस गंबी रापदा में हमारी विशाल जनसंख्या की सुरक्षा चिकिस्ता समाधानों की पूर्ती और लॉक कि इस आपदा की घड़ी में सरकार को यथा संभव सहायता प्रदान करें धन्यवाद जय हिंद जय भारत जो बैभाव चौवे जी ने अभी प्रदान मंत्री रात कुष में एक लाग रुपे दिये हैं आप उनके सिक्षक भी रहे हैं आप इसमें क्या कहना चाहेंगे बैभाव चौवे जो एक आइडियल स्टुडेंट के रूप में हमारी संस्ता उली फैमली कौर्णमेंट में माना जाता था वो शुरू से ही होनहार बालक था उनकी पिता जी स्री चंसेखर चौवे ब्रामबर समाज के लिए भी बहुत अथक प्रयास करते रहे समाज सेवा के माध्यम से पूरी खुरई में सोसल वर्ग भी वो करते रहे और वही गोन उस बालक में आज देखने को मिले कि उसने अपनी उससे एकलाग रुपए परदान मंतरी राध कोश में दी बहुत बहुत बढ़ाई प्यवाव के लिए जो आज एकलाग रुपए की राशी परदान मंतरी कोश के में दी है इसमें आप क्या कहना चाहिए चुकि मैं इनके पूरे परिवार को बहुत पुराने समय से जानता हूँ उनके दादा जी श्री उवकार पुरिशाद जी चौवे जिन्होंने खुरे में भात आश्टी स्वयमसेवक संग के लिए बहुत कुछ अपना योगदान दिया है इसके बाद इनके जो पृता श्री है श्री चंशेगर जी चौवे उनके लिए भी मैं बहुत अच्छे से जानता हूँ बैंक में थे और उनका काफी समाज सेवा का कारिय खुरेई में चलता रहता था ब्राम्मन समाज के लिए उनका काफी योगदान था और ये जो बालक है ये बहुत ही होनहार प्रतिभाशाली रहा है अपने बच्पन की समय से बुछत रहता है ये वी कि अज़ में चलता हूँ ज़ी इनका की समाज से कि अज़ादान था था रहा प्रतिभाश्वाशाली रह भी वोगदान दोगदान वे ये विज़ा है थाया है वे रहा है